नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हमारी एक बहुत ही important discussion है जिसे हम कहते हैं color therapy या फिर हमारे जीवन में रोज मर्रा की जिन्दगी में हम किस तरह के कपड़े पहने ये color therapy भी कहलाती है और हमारे ग्रहों के अनुसार हमें किस तरह के color पहनने हैं ये भी जरूरी हो जाता है क्य life में असर होता है अगर हम मंदे ग्रहों से सम्मंदित अपने पास चीजे रखते हैं तो वह ग्रह स्थापित माना जाता है चाहे आच्छे ग्रहों का है चाहे कराब ग्रहों का है जैसा कि हम जानते हैं कि हर एक ग्रह को एक दूसरा ग्रह मदद करता है, क्योंकि हर एक ग्रह की आपस में कुछ ना कुछ मित्रता या शत्रता है। अगर हम किसी मित्रगह से संबंदित अपनी डेली लाइफ में कुछ कपड़े पहनते हैं और खासकर specific दिन में पहनते हैं तो उसका एक अलग ही असर होता है तो वही असर में आपको समझाने बाला हूँ कि आपको किस दिन यानि कि कौन से वार को आपको किस कलर के कपड़े पह हो चाहें वो फेलियर हो कुछ भी हो हमारे जीवन में आते हैं जैसे कि राहू हमारे जीवन में कुछ ना कुछ प्रॉलम कर देता है आपने कई बार देखा होगा कि आप कुछ अच्छे कलर के कपड़े पहनते तो आपका भावना सी जागरित होती है , आप कॉंफिडेंस और आपका बनना शुरू हो जाता हैं आप लोगों की नजरों यह कि हमारे कपड़े हमारे जीवन पर बहुत जादा असर डालते हैं चाहें वो कपड़े हो चाहें कुछ भी हो चाहें आसपास का वाताबरन हो चाहें किसी भी तरह की कलर करेक्शन हो हमारे जीवन में कुछ ना कुछ उनका असर होता है जिसको हम कहते हैं कलर थेरपी अगर ह प्राइब कोई एक दिन मेरा ऐसा खराब जाता है कुछ अच्छा भी जाता है आपको लगता है कि मेरा ये दिन बहुत लगी है आज मिरे लिए कुछ अच्छा हो जाएगा अगर मैं कुछ काम करूंगा अच्छे तो अब इन सबी बातों को हमें एक तरीके से समझना है कि कैसे हमें इस color therapy को अपनी life में अपनाना है पहला सबसे पहले तो हमें ये समझ लेना है कि चार ग्रहे ऐसे हैं जो कि आपस में मित्र कहलाते हैं जैसे कि ब्रस्पति, सूर्य, चंद्र, मंगल इन सब को आपस में मित्रता कहा गया है और इसके विपरीत जो दूसरी category के हैं जो पापी ग्रहे कहलाते हैं जैसे कि राहू, केतु, बुद, शुक्र, शनी ये ग्रहे एक आपस में मित्र कहला जाते हैं अब इन जो ग्रह एक party हो गई दूसरी party हो गई जो की शुप ग्रह किलाते है एक कहाते हैं अशुप ग्रह जो की पापी ग्रहों की category में है अब इन ही दोनों के बीच में आपने balance बनाना है कि आपस में इन दोनों का कहीं पर भी color combination खराब ना हो तो हम समझते हैं सबसे पहले सों बार चलो संडे से शुरू कर लेते हैं संडे से यानि कि इतवार का दिन संडे, मंडे, टूस्डे, वेनेस डे चले टूस्डे तक शुरू करते हैं सबसे पहले ये तीन दिनों को हम केटेगराईज करते हैं क्योंकि तीन दिनों में ही आपके बहुत सारे color आ जाते हैं इन तीन दिनों में आपको सबसे ज़्यादा color कौन से पहनने है या फिर किस तरह से आप color पहनने है यूज करने है यूज करने के तरीके बहुत सारे है या तो आप कपड़े पहनी है या फिर अपने पास कोई belongings अप ब्रेसलेट हो गया घड़ी हो गई कुछ भी आपके साथ उस तरह के कलर का यूज करना है आपको तो सबसे पहले संडे मंडे और तूजडे के बारें बात करते हैं इन तीन तीन दिनों में आपको क्या रंग जब सबसे अधा इस्तमाल करने हैं अगर माल लिजे कुंडली में चंदरमा कमजोर है चंदरमा कमजोर है दिमागी टेंशन रहेगी दिमाग के कन्फूजन में रहेगा कुछ ना कुछ प्रॉलम है आपके इस तरह से चंदरमा में जो की आपको सोंबार या फिर आपके ओवरॉल दिमाग में घड़ते बढ़ते विचारों का एक काम करता है तो चंदरमा कमजोर है चंदर को सही करने के लिए किसकी मदद की जाएगी वो है ब्रस्पती मंगल और सूरे की तो ब्रस्पती का रंग है पीला सूरे मंगल के लिए आप लाल रंग ले सकते हैं बादामी रंग ले सकते हैं मतलब या तो तामा कलर सूरे के लिए तामा कलर ले योग कर सकते हैं यह तीन दिन आपके लिए लाल कॉपर कलर और यलो कलर और वाइट भी इन दिनों में यानि कि आपको चार कलर हो गया रेड हो गया कॉपर कलर हो गया यलो हो गया और वाइट हो गया यह चार कलर आप तीन दिनों में ज्यादा इस्तमाल करें उसके बाद बात दिन का जाताट बुद्धवार सुखरवार शनीवार अब यह दिन है आब बुद्धवार के लिए आपको क्या ध्यान दखना है देखिए अगर कुडली में बुद हराग है बुदः खराग के बहुत सार貌क्षन हो सकते हैं आपको दांतों की तकलिफें हो सकती है कहीं पर शरीन में कोई सुन पने की यानि की सुन हो जाना कोई इस तरह की दिक्कत हो सकती है आपकी कॉमिनिकेशन बातचीत कहीं न कहीं लोगों को प्रभावित नहीं करती है confidence level लो रहता है आपका mathematics कमजोर हो सकता है कैलकुलेशन नहीं कर पाते हो आपका दिमाग पर्खर नहीं है तेज नहीं है समझ लीजये बुद्ध कहीं कहीं कमजोरी लिए बैठा है तो बुद्ध की पालना करना बहुत जुरूरी है मतलब उसे चहीं करना बुद्ध के ही उपाय vậy से किया जाता है अब बुद्ध के उपाय से किया जाता है उसके बहुत सारे तरीके हाँ पक्षियों को मुंग डाल डालो आप घर में चोड़े पत्तों के पौधे ना लगाओ और इसके साथ-साथ ही आपके हरे कपड़ों का अवाइड करना है हरे कपड़े नहीं पहनने यहा हाँ, but mixture में आप पहन सकते हो, कोई specific दिन में आप पहन सकते हो, वो भी आगे में बता रहा हूँ किस तरीके से, बुद्वार के दिन आपको दो रंग को ज़्यादा यूज़ करना है, पहला रंग जो की off white है, cream color है, ये color आप यूज़ कर सकते हो, इसके लावा white color यूज़ कर सकते हो, चंदर्मा से संबंदित रंग, off white, शुक्र से संबंदित रंग, क्योंकि ये मितर ग्रहे की category में आते है शुक्र, off white color, ठीक है, हलका सा नीला रंग लिये हुए, जो की नील चड़ा हुआ कपड़ा होता है, white, वो color, ये color शुक्र को मदद पहुचाने के काम आते हैं, चंदर्मा का white color, ये कपड़ा चंदर्मा से संबंद रखता है, बुद्ध के दोश दूर करने के लिए, चंदर में, जब रस्पती, खाना नंबर 10 में हो, specifically 10th house में, तब आपको ये ध्यान रखना है, यलो कपड़े नहीं पहनने है, पर आपको पहनने क्या है, वो समझे, आपको red color, copper color, या white color, या black color, ये आप थास्टे को यूज कर सकते हो, क्योंकि जो मितर ग्रहे के color है, white color, या फिर copper color, या red color, ये मंगल, सूरे और चंदर से संबंद रखते हैं, black color, शनी, जब शनी के दोश हैं कुंडली में, तो वो दूर करने के लिए आपको थास्टे के दिन, black color का यूज करना है, black color के कपड़े हो सकते है, ब्रेसलेट हो सकता है, घड़ी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, आपके daily life में, आप black color के towel यूज कर सकते हैं, कुछ कपड़ों का combination आप यूज कर सकते हैं, पर इतना द्यान रखिएगा कि single color कभी मत पहनिए, single color को avoid करिए, उसका balance बनाईए, light and dark का, तो ज़्यादा बैटर रहेगा, इसके लावा हम बात करते हैं, अब आगे का दिन हैं, श का patch आ सकता है, या फिर check हो सकती है, lining हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, कोई design, फूल, पत्ती, कुछ भी, green color का, साथ में white या off white मिला सकते हैं, इस तरह के कोई combination देखिए, आपके पास पहुत सारी चीज़े होंगी, उस चीज़ों को आप इस्तमाल करिए, कपड़ों को इस्तम रहेगा, आपके अच्छे परभावों को जागरेतर करेगा, अब बात करते हैं, इसके साथ साथ आपको black color भी use किया जा सकता है, क्योंकि शुक्र को support देने के लिए शनी की मदद ली जा सकती है, और ये भी काफी अच्छे effect देता है, अब बात करते हैं, शुक्रवार के बा जो कि केतू का संबंद रखता है, उस तरह के color को आप use कर सकते हैं, और साथ ही साथ yellow color भी आप इस दिन use कर सकते हैं, शनी बार के दिन, कोई भी yellow color की चीजें, कुछ थोड़ा बहुत उसमें yellow tone हो, yellow color हो चाहे, lemon color हो चाहे, yellow color हो चाहे, केसरिया रंग हो, कोई भी color हो, इस तर color आप daily life में use करिए, अगर कुणली में सूरे के परभाफ कमजोर हैं, आपको immune power कमजोर रहती है, तब ये कहा जाता है, कि आप copper के बरतन में पानी पीए, क्यों कहा जाता है, इसलिए कहा जाता है, कि उसका element हमारे body में बढ़े, हमें उसकी औरा, यानि कि जो औरा हमारी body में कमजोर परती जा रही थी, इस तरह की चीजों का इस्तमाल करके हमारी औरा बढ़े, तो बहुत सारी चीजे हैं, पर यहां पर आप एक छोटी सी, एक color correction करके अपने जीवन में सही असर जागरित कर सकते हैं, एक अच्छे ग्रहों का प्रभाव ले सकते हैं, हमेशा याद र होता है, कहीं पर light होती है, कहीं पर sky blue हो जाती है, कहीं कुछ हो जाती है, अब बात करते हैं, sky blue color की, हमने काले की बात कर ली, हमने हरे की बात कर ली, हमने क्रीम की बात कर ली, काला नीला, एक ऐसे रंग है जो commonly इंसान यूज करता है बहुत ही अपनी life day to day life में, तो इनका इ इसी चीज है, तो पहनना आपके लिए, हाँ इसके साथ साथ एक चीज और अडिशन करा दो, कई बार कई लोगों की ड्रेस ऐसी होती है, या फिर आप कंपनी में हैं, कहीं कॉलिज में हैं, तो वो चीजों को आप वहम मत करिए, उसके साथ साथ आप अपनी पॉकेट में मित् मंदित, कलर को जरूर शामिल करिए, या तो रेड कलर को करिए, या फिर क्रीम कलर को करिए, या फिर वाइट कलर को करिए, वो आप हैंकी, टावल या किसी तरह की चीजों का आप इस्तमाल करिए, आप अपने बैक का कलर भी वैसा ले सकते हैं, या कोई ऐसी चीज जो आपक कोई office है, आपके पास workers है, तो उनको आपने कोई t-shirts देनी है, कपड़े देनी है, तो इस तरह से एक अच्छे color chain करके, light color chain करके, आप उनको दे सकते हैं, gray color भी दे सकते हैं, आप उनको white color भी दे सकते हैं, और white color भी दे सकते हैं, pink भी दे सकते हैं, mauve भी दे सकते हैं, ये color दि है कि आपको यह color पहनने हैं पर ज्यादा amount में नहीं पहनने हैं आप इनको कभी-कभी पहन सकते हो पर इसके साथ combination वाइट का जुरूर रखिए blue black या फिर sky blue के साथ या फिर gray के साथ इनके साथ combination अगर आप बना लेंगे तो एक energy का balance हो जाता है जो कि negative पॉस्टिव पॉस्टिव जैसे की चंद्र चंद्र ही पापी ग्रहों के असर को सही रख सकती है यानि कि उन्हें color पहन सकते हैं brown color पहन सकते हैं tan color पहन सकते हैं बहुत सारे color है जो कि सूर्य मंगल चंद्र से संबंद रखते हैं तो दोस्तो आई होप आप लोगों को इस वीडियो से एक थोड़ा सा color से कुछ इंपोर्टेंस पता लगी होगी कि आपकी लाइफ में color का कितना इंपोर्टेंस है तो मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए अपने सुभाज भाई को आगये दीजिए नमस्कार